सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और नए वीडियो की अपडेट तुरंत पाने के लिए दबाइए बेल आइकन। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Descending Triangle के विषय में। Descending triangle chart pattern का ही एक रूप है। Descending Triangle मतलब कि घटता हुआ त्रिभुज। यह पैटर्न चार्ट में नीचे की तरफ घटते हुए दिखाई देता है। Descending triangle chart pattern bearish continuation chart pattern है। यह मंदी के ट्रेंड को बरकरार रहने का संकेत देता है, मतलब कि जो बाजार में मंदी का ट्रेंड चल रहा है वो आगे और भी चलेगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं कि Descending Triangle कैसे बनता है और इसके बनते समय हमें किन-किन बातों का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। दोस्तों, चार्ट में हम देखते हैं कि बाजार में मंदी का ट्रेंड चल रहा है और Descending Triangle के बनने में यह आवश्यक है कि शुरुआती ट्रेंड downtrend हो। इसके बाद प्राइस चार्ट में एक सपोर्ट बनाकर ऊपर आने लगता है, लेकिन मंदी के ट्रेंड को बरकरार रखते हुए पास में ही एक रेसिस्टेंस बनाकर वापस से नीचे जाने लगता है। इस प्रकार से चार्ट में पहला सपोर्ट और पहला रेसिस्टेंस बनता है। इसके बाद प्राइस वापस से नीचे की ओर जाने लगता है और ठीक पहले सपोर्ट के बराबर या उसके आसपास दूसरा सपोर्ट बनाता है और प्राइस वापस से ऊपर आने लगता है और ऊपर आकर दूसरा रेसिस्टेंस बनाता है, लेकिन यह दूसरा रेसिस्टेंस पहले रेसिस्टेंस की तुलना में लोअर होता है। दोस्तों, अब जबकि दो सपोर्ट और दो रेसिस्टेंस तैयार हो चुके हैं, तो अब हमें दोनों सपोर्ट के लो को टच करते हुए एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचना है। इस लाइन को सपोर्ट लाइन भी कहते हैं। इसके बाद दोनों रेसिस्टेंस के हाई को टच करते हुए एक trend line खींचना है। इस trend line को इस पैटर्न के साथ डिसेंडिंग लाइन कहते हैं। Descending Triangle के बनने में यह आवश्यक है कि कम से कम दो रेसिस्टेंस और दो एक समान सपोर्ट बने, और अगर दो से ज़्यादा सपोर्ट और रेसिस्टेंस बनते हैं तो यह हमारे लिए अच्छी बात होगी। दोनों लाइन खींचने के बाद आपको यह फॉर्मेशन एक ट्रायंगल के जैसा दिखाई देगा। इसके बाद जब प्राइस सपोर्ट लाइन को तोड़कर उसके नीचे निकल जाए तब यह पैटर्न पूरा होता है और मंदी का ट्रेंड एक बार फिर से चलने लगता है। जब पैटर्न में breakdown होता है तब वॉल्यूम भी बढ़ने लगता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से Descending Triangle की रचना होती है। दोस्तों, Chart Pattern के साथ टाइम फ्रेम का कोई महत्व नहीं है। यह हर एक टाइम फ्रेम में बनते हैं और हर एक टाइम फ्रेम में अच्छी तरह से काम भी करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं कि Descending Triangle के साथ हम बिकवाली कैसे कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपको यह बता दूं कि अगर आपने अभी तक Risk Reward Ratio और Stop Loss Theory का वीडियो नहीं देखा है तो आप इन दोनों वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि Chart Pattern के साथ खरीदी और बिकवाली करने में Risk Reward Ratio और Stop Loss Theory का महत्वपूर्ण उपयोग है।
इन दोनों वीडियो की लिंक मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, आप वहां जाकर यह दोनों वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि Descending Triangle के साथ हम बिकवाली कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको चार्ट में Descending Triangle का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है तो आपको सबसे पहले दोनों रेसिस्टेंस के हाई को टच करते हुए एक trend line खींचना होगी और इसके बाद दोनों सपोर्ट के लो को टच करते हुए एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचना होगी। अब हमें इसमें बिकवाली करने के लिए यह देखना है कि जब कोई कैंडल Descending Triangle पूरा होने के बाद सपोर्ट लाइन के नीचे क्लोजिंग दे दे तो उसके बाद वाली कैंडल में हमें बिकवाली करना है और बिकवाली करने के तुरंत बाद जिस कैंडल ने सपोर्ट लाइन के नीचे क्लोजिंग दी है उसके हाई के ऊपर का स्टॉप लॉस लगाना है। इसी बीच ट्रेड लेने से पहले आपको एक और बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि आपके बिकवाली करने के पॉइंट से स्टॉप लॉस लगाने के पॉइंट के बीच का जो डिफरेंस है वो रिस्क रिवार्ड रेशियो के दो प्रतिशत के नियम के अनुसार ही होना चाहिए, तभी आपको ट्रेड लेना है। अगर डिफरेंस दो प्रतिशत के नियम के अनुसार नहीं है तो आपको यह ट्रेड नहीं लेना है। ट्रेड लेने के बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। अब इसमें आखिरी पॉइंट यह है कि हमें प्रॉफिट बुक कहां पर करना है। प्रॉफिट बुक करने के लिए आपको यह देखना है कि जहां पर पहला सपोर्ट बना है इसे हम नाम देते हैं पॉइंट ए और जहां पर पहला रेसिस्टेंस बना है इसे हम नाम देते हैं पॉइंट बी। अब पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का जो डिफरेंस है वो हमारा टारगेट होगा। जब प्राइस सपोर्ट लाइन को ब्रेक करके उसके नीचे क्लोजिंग दे देता है तो उसके नीचे पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का डिफरेंस हमारा टारगेट होगा। जैसे कि पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का डिफरेंस 20 पॉइंट का है तो हमारा टारगेट सपोर्ट लाइन के नीचे 20 पॉइंट का होगा। और जब प्राइस 20 पॉइंट के डिफरेंस तक पहुंच जाए तो हमें तुरंत प्रॉफिट बुक करना है। तो दोस्तों, इस प्रकार से हम Descending Triangle के साथ बिकवाली कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम चार्ट में Descending Triangle को समझ लेते हैं कि Descending Triangle के साथ हम बिकवाली कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आप अपने चार्टिंग सॉफ्टवेयर में जाइए और चार्ट को खोल लीजिए। उसके बाद आपको जिस भी टाइम फ्रेम में Descending Triangle का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा हो आप उस टाइम फ्रेम को खोल लीजिए। जैसा कि मुझे यहाँ पर डेली चार्ट में Descending Triangle का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है तो मैंने यहाँ पर डेली चार्ट की टाइम फ्रेम को खोल रखा है। Descending Triangle के साथ बिकवाली करने के लिए सबसे पहले आपको दोनों रेसिस्टेंस के हाई को टच करते हुए एक trend line खींचना होगी। तो ये रहा हमारा पहला रेसिस्टेंस और ये रहा हमारा दूसरा रेसिस्टेंस। अब मैं इन दोनों के हाई को टच करते हुए एक trend line खींच देता हूँ। इसके बाद दोनों सपोर्ट के लो को टच करते हुए एक दूसरी trend line खींचनी है। तो ये रहा हमारा पहला सपोर्ट और ये रहा हमारा दूसरा सपोर्ट। तो अब मैं यहाँ से एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींच देता हूँ। अब हमें इसमें बिकवाली करने के लिए यह देखना है कि जब कोई कैंडल सपोर्ट लाइन के नीचे आकर क्लोजिंग दे दे, उसके बाद वाली कैंडल में हमें बिकवाली करना है।
तो अब आप इस चार्ट में देखिए, इस चार्ट में दो कैंडल ने अभी तक सपोर्ट लाइन को टेस्ट किया है और टेस्ट करने के बाद वापस से ऊपर जाकर क्लोजिंग दी है। तो इसका मतलब ये है कि अभी तक हमें इस फॉर्मेशन के अंदर कंफर्मेशन नहीं मिली है बिकवाली करने की। तो जब तक हमें इस फॉर्मेशन में बिकवाली करने की कंफर्मेशन नहीं मिल जाती, तब तक हम यहाँ पर बिकवाली नहीं कर सकते हैं। अब आगे जब भी यहाँ पर कोई कैंडल सपोर्ट लाइन के नीचे क्लोजिंग दे तो आपको उसके तुरंत बाद बिकवाली करना है। और उसके बाद आपको प्रॉफिट बुकिंग के लिए यह देखना है कि जहाँ पर पहला रेसिस्टेंस बना है वहाँ से लेकर जहाँ तक पहला सपोर्ट बना है, इसके बीच का जो डिफरेंस है वो हमारा टारगेट होगा। तो ये रहा हमारा पहला रेसिस्टेंस और ये रहा हमारा पहला सपोर्ट। तो अब इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो नीचे की ओर हमारा टारगेट होगा। नीचे की ओर हमारा टारगेट होगा उन्यासी रुपये और पाँच पैसे। तो जब भी यहाँ पर प्राइस पहुँच जाए तो हमें तुरंत प्रॉफिट बुक करना है। तो दोस्तों, यह थी Descending Triangle के विषय में संपूर्ण जानकारी। उम्मीद है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आपके दिमाग में है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। गुड बाय, धन्यवाद।